हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग Instagram पे अपना अकाउंट कैसे बना सकते हैं, अपना अकाउंट किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं, इसके बारे में आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। और दोस्तों यदि आप भी Instagram पे अपना न्यू अकाउंट बनाना चाहते हैं तो फिर आप इस वीडियो को बिना स्किप के वीडियो को पूरा लास्ट तक देखेगा। और दोस्तों अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और शेयर करके हमारे इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो चलिए दोस्तों मैं आपको बताता हूँ कि आप लोग Instagram पे अपना न्यू अकाउंट कैसे बना सकते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल में Instagram एप्लीकेशन को ओपन करना है और Instagram एप्लीकेशन ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। ओके, और अब दोस्तों आपको इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखना है और अच्छे से समझना है, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर आपको इसमें एक ऑप्शन मिलेगा क्रिएट न्यू अकाउंट। तो आपको सिंपली create न्यू अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर दोस्तों आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा और यहाँ पर दोस्तों आपको इसमें एक ऑप्शन मिलेगा what is your name, full name. आपको इसमें अपना फुल नेम एंटर करना है, जिस नाम से आपको अपना Instagram account बनाना है आपको उस नाम को इसमें एंटर करना है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर अपना इसमें नाम एंटर कर देता हूँ, ठीक है। ये देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर अपना फुल नेम एंटर कर दिया है। अब दोस्तों इसमें आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, जैसे नेक्स्ट और स्किप। तो आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और ये लोडिंग लेगा और आपके सामने ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए दोस्तों क्रिएट ए पासवर्ड, आपको इसमें अपना एक न्यू पासवर्ड क्रिएट करना है और इसमें आपको अपना स्ट्रॉन्ग पासवर्ड ही बनाना है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड इसमें एंटर कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों मैंने इसमें अपना पासवर्ड एंटर कर दिया है, आपको भी इसमें अपना पासवर्ड एंटर कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आप जो पासवर्ड क्रिएट करोगे वो सिक्स लेटर के ऊपर ही आप यहाँ पर पासवर्ड क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। कम लेटर का यहाँ पर नहीं चलेगा, छः से ऊपर का पासवर्ड यहाँ पर चलेगा, ठीक है। और पासवर्ड एंटर करने के बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और ये लोडिंग लेगा। इसमें आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, सेव और नोट नाउ. तो आपको अगर पासवर्ड सेव करके रखना है तो आपको सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको इसमें अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है। चलिए दोस्तों यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ये देखिए दोस्तों डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट कर लिया है और यहाँ पर इसमें दो ऑप्शन में कैंसिल और सेट। तो आपको सेट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपकी डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर सेट हो जाएगा, ठीक है। अब आपको इसमें एक ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर देखो यूज़र नेम, आपको इसमें अपना यूज़र नेम क्रिएट करना है। आप इसमें अपना कुछ भी यूज़र नेम क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। जिस नाम को आप यहाँ पर रखना चाहते हैं उस नाम से आप यूज़र नेम क्रिएट कर सकते हो। जैसे यहाँ पर देखो मेरा अभी यूज़र नेम यहाँ पर क्रिएट है और देखो यहाँ पर ये अभी राइट टिक है और राइट टिक होगा तभी आपका यूज़र नेम यहाँ पर क्रिएट होगा। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर दूसरा यूज़र नेम क्रिएट करके आपको दिखाता हूँ किस तरह से क्रिएट करना है। जैसे यहाँ पर मैंने अपना नाम एंटर किया है मोहित प्रजापति, ठीक है, ये एंटर कर दिया है। यहाँ पर आपको इसमें स्पेस नहीं देना है, बिना स्पेस के आपको एंटर करना है। और यहाँ पर दोस्तों काफ़ी सारे यूज़र नेम आपके सामने आएंगे इस तरह से, जो भी आपको इसमें अच्छे लगे उसको आपको सिलेक्ट करना है। तो चलिए मैं यहाँ पर एक सिलेक्ट करता हूँ, मोहित प्रजापति यहाँ पर 290, ये मैंने सेलेक्ट किया। अब देखो दोस्तों ये लोडिंग लेगा और यहाँ पर देखो सर्च करेगा, ये भी राइट है, यहाँ पर ये यूज़र नेम क्रिएट हो जाएगा। अब इसमें एक ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा, ठीक है। अगर आपको अपना Instagram account अपने मोबाइल नंबर से बनाना है तो यहाँ पर आपको इसमें अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, ठीक है। मोबाइल नंबर एंटर कर दोगे तो दोस्तों यहाँ पर देखो आपको शो हो जाएगा जो भी आपका नंबर है। और यहाँ पर देखो ऊपर देखिए what is your mobile number, ठीक है। आपको उसी नंबर को इसमें एंटर करना है, जो नंबर चल रहा है उसी नंबर पे ओटीपी कोड जाएगा, तभी आपका अकाउंट क्रिएट होगा। और अगर आपको अपने मोबाइल नंबर से अपना अकाउंट नहीं बनाना है तो आपको इसमें एक ऑप्शन मिलेगा sign up with email address, आपको इस पर क्लिक करना है। आप अपने ईमेल एड्रेस से भी अपना Instagram account create कर सकते हो। तो यहाँ पर दोस्तों मैं भी अपना जो Instagram account है अपने ईमेल एड्रेस से बनाना चाहता हूँ। तो चलिए दोस्तों मैं अपना ईमेल एड्रेस यहाँ पर एंटर कर देता हूँ, ठीक है। और ईमेल एड्रेस एंटर करने के बाद इसमें एक ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो लोडिंग लेगा, वेट करना है दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर देखिए आपके सामने ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पर देखिए enter the confirmation code, confirmation code आपको यहाँ पर एंटर करना है। जो ईमेल एड्रेस आपने एंटर किया है उस ईमेल एड्रेस पे 6 डिजिट का कोड जाएगा, ओटीपी कोड सेंड हो जाएगा। आपको उस ओटीपी कोड को इसमें एंटर करना है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर ओटीपी कोड एंटर करता हूँ। मेरे ईमेल एड्रेस पे ओटीपी कोड आ चुका है। तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर कन्फर्मेशन कोड एंटर कर दिया है, आपको भी इसमें एंटर कर देना है। उसके बाद आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर ये प्रोसेसिंग लेगा, आपको यहाँ पर वेट करना है। और आपके सामने ऐसा इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको इसमें एक ऑप्शन मिलेगा I agree, आप एग्री हो तो आपको इस पर क्लिक करना है, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर 5-10 सेकंड वेट करना है। आपका अकाउंट जो है क्रिएट हो रहा है, ठीक है। मेरा जो अकाउंट है वो क्रिएट हो रहा है तो यहाँ पर टाइम लगेगा, ठीक है, क्योंकि आप न्यू अकाउंट बना रहे हो और न्यू अकाउंट बनाने में थोड़ा टाइम तो लगता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए agree to Instagram terms and policies, तो आपको इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर वेट करना है, ठीक है। तो मैं वेट करता हूँ।
अब देखो दोस्तों मेरा Instagram account बन चुका है और यहाँ पर ऐसा इंटरफेस आ चुका है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए ऐड ए प्रोफाइल पिक्चर, यहाँ पर आप अपना फोटो ऐड कर सकते हो, प्रोफाइल पिक्चर ऐड कर सकते हो अपने Instagram प्रोफाइल पे। तो आपको ऐड पिक्चर पे क्लिक करना है अगर आपको फ़ोटो ऐड करना है। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर कोई भी एक फ़ोटो सेलेक्ट करता हूँ। तो ये देखो दोस्तों मैंने अपना एक फ़ोटो यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है, ऐड हो चुका है। अब यहाँ पर डन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर वेट करना है आपको, पाँच छः सेकेंड यहाँ पर आपका लगेगा। तो यहाँ पर ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करना है, थोड़ा वेट करना है, ठीक है, तभी आप अच्छे से अपना अकाउंट क्रिएट कर पाओगे। अब देखो इसमें एक ऑप्शन मिलेगा कंटिन्यू गेट फेसबुक सजेशन। अगर आपको फेसबुक कनेक्ट करना है तो कंटिन्यू पे क्लिक करना है, अगर आपको नहीं करना है तो आपको स्किप पे क्लिक कर देना है। तो मैंने स्किप पे क्लिक किया। अब देखो दोस्तों मैंने स्किप पे क्लिक क्लिक कर दिया और ऐसा इंटरफेस आ चुका है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर sync your contact for find your friends का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको यहाँ पर अगर आपको सिंस करना है तो क्लिक कर देना, स्किप कर देना है। तो मैंने स्किप किया। अब देखो दोस्तों आपका यूज़र नेम यहाँ पर शो हो जाएगा इस तरह से। अब आपको इससे स्किप कर देना है या फिर आप प्रोफाइल पे शेयर भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर स्किप करता हूँ। तो मैंने स्किप किया। अब देखो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने फॉलोअर्स आ जाएंगे जिन्हें आप फॉलो कर सकते हैं। आपके काफ़ी सारे काफ़ी सारे फ्रेंड आपके सामने आएंगे, आप इनको फॉलो कर सकते हो इस तरह से फॉलो पे क्लिक करके, ठीक है। और अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है और आपके सामने इस तरह से इंटरफेस आएगा। अब देखो दोस्तों यहाँ पर दोस्तों आपके सामने पोस्ट आ जाएंगी, जिनको आप फॉलो करोगे उनकी पोस्ट आपके सामने इस तरह से आ जाएगी। पोस्ट को आप लाइक कर सकते हो हार्ट वाले बटन पे क्लिक करके, ठीक है। अब दोस्तों अगर आप प्रोफाइल पे आओगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आपने जितने फॉलो किए हैं वह फॉलोइंग भी आपको शो हो जाएंगे, फॉलोअर्स आपके यहाँ पर शो हो जाएंगे। उसके बाद पोस्ट आपको शो हो जाएगा, आपके कितने पोस्ट हैं। यहाँ पर देखो एक एडिट का ऑप्शन मिलेगा, एडिट प्रोफाइल का, इस पर आपको क्लिक करना है और नोट नाउ पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पर वेट करना है और आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखो दोस्तों यूज़र नेम आप यहाँ से चेंज भी कर सकते हो, अपना नाम चेंज कर सकते हो अगर आपको चेंज करना है। यहाँ पर देखो दोस्तों बायो का ऑप्शन मिलेगा, अगर आपको बायो में कुछ भी लिखना है तो आप बायो में लिख भी सकते हैं। जैसे यहाँ पर चलिए मैं अपना ही नाम यहाँ पर एंटर कर देता हूँ, ठीक है। ये देखो दोस्तों मैंने अपना यहाँ पर नेम एंटर कर दिया, आप कुछ भी लिख सकते हैं जैसे how are you. देखो दोस्तों मैंने यहाँ पर how are you भी एंटर कर दिया। अब नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है, यानी कि राइट ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। ऊपर कोने में राइट का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक कर देना है, ठीक है। फिर आपको राइट पे क्लिक करना है। जैसे आप राइट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये ऐड हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर ये सेटिंग है जो मैंने आपको बताया, ये यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ये सेटिंग भी करना ज़रूरी है, ठीक है। तो इस तरह से Instagram पे आप अपना न्यू अकाउंट बना सकते हो। दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, comment करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.